Hello guys, I am AK Gautam and you are watching my YouTube channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे चाइल्ड मैरिज के बारे में कि चाइल्ड मैरिज इंडिया में वैलिड मैरिज है, वॉइड मैरिज है या voidable marriage है। इसका आंसर ज़्यादातर लोगों को नहीं पता, इस कॉन्सेप्ट पर क्लियरिटी नहीं है। तो मैं इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। आप किसी से अगर पूछते हैं कि चाइल्ड मैरिज वैलिड है या वॉइड है, तो वो आंसर नहीं दे पाएगा ईजिली, या फिर कुछ गलत आंसर दे देगा, कन्फ्यूजन होगा। बहुत कम लोग ही हैं जो इसका क्लियर आंसर दे पाएंगे। तो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं कि चाइल्ड मैरिज की वैलिडिटी है क्या। तो चाइल्ड मैरिज क्या है? एक वैलिड मैरिज है जब तक उसे वॉइड नहीं कराते। आपको सोचने में बड़ा अजीब लगेगा कि चाइल्ड मैरिज तो बंद है इंडिया में, तो वो वैलिड कैसे हो सकती है। मैं आपको लॉ समझाता हूँ इसका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हिंदू मैरिज की कंडीशन के बारे में, जो सेक्शन 5 में दी गई है। तो उन कंडीशन में जो एज दी गई है वो मैन के लिए दी गई है 21 और वुमेन के लिए दी गई है 18। लड़के की एज 21 होनी चाहिए और लड़की की 18 एज होनी चाहिए, तभी वो एक वैलिड मैरिज होगी। लेकिन इन केस अगर चाइल्ड मैरिज हो जाती है, घर वाले चाइल्ड मैरिज करा देते हैं, लड़की की एज 16 है और लड़के की भी 17 या 16 है, तो क्या वो मैरिज वैलिड होगी? तो यस, वो मैरिज वैलिड होगी जब तक उसे वॉइड नहीं कराया जा सकता कोर्ट से। तो मतलब अगर वो चाहें उस मैरिज को कंटिन्यू करना तो वो एक वैलिड मैरिज होगी। अब इसको समझते हैं, जैसे कि जो सेक्शन 5 में वैलिड मैरिज की कंडीशन दी गई है, वहीं बात की गई है hindu marriage act में void or voidable marriage की भी। तो void मैरिज और voidable marriage में डिफरेंस क्या है? void मैरिज वो होती हैं जो फ्रॉम the beginning, शुरू से ही वो वॉइड होती हैं, वो एक जीरो मैरिज होती हैं, void अब इनिशियो, वो मैरिज पूरी तरीके से वॉइड होती हैं स्टार्टिंग से। लेकिन एक होती है voidable marriage, जो कि वो जब तक वैलिड मैरिज रहेंगी जब तक उन्हें वॉइड नहीं कराया जा सकता कोर्ट के द्वारा। आप वर्ड से मतलब को समझिए, वॉइड जो कि वॉइड है और voidable मतलब उसे वॉइड कराया जा सकता है, एबल, voidable. तो जब तक उसे voidable नहीं, void नहीं कराया जाएगा तब तक वो मैरिज एक वैलिड मैरिज चलती रहेगी। तो चाइल्ड मैरिज का कॉन्सेप्ट क्या है? चाइल्ड मैरिज के लिए एक स्पेशल एक्ट है, prohibition child marriage act. तो क्या है कि जो prohibition child marriage act 2006 का जो child marriage act वो है, प्रोहिबिशन child marriage act, वो पनिशमेंट देता है। मतलब वो पनिशमेंट की बात करता है, अगर कोई चाइल्ड मैरिज कराता है, उनके पेरेंट्स कराते हैं, गार्जियन कराते हैं, तो उन्हें चाइल्ड मैरिज कराने के लिए उन्हें 2 साल तक की सज़ा और 1 लाख तक का जुर्माना हो सकता है। तो इन the end हम वीडियो में क्या समझे हैं कि चाइल्ड मैरिज जो है एक voidable marriage है, जो कि सेक्शन 12 में बात की गई है hindu marriage act में। तो जब तक उस चाइल्ड मैरिज को वॉइड नहीं कराया जाएगा कोर्ट के द्वारा डिग्री लेके, तब तक वो मैरिज वैलिड रहेगी और उसे आप कंटिन्यू कर सकते हैं। वहीं जो लेकिन चाइल्ड मैरिज के लिए क्या क्रिमिनल ऑफेंस बनाया गया है चाइल्ड मैरिज को, जो कि बात करता है प्रोहिबिशन Child marriage, prohibition children marriage 2006 में, तो उसमें क्रिमिनल पनिशमेंट दी गई है जो कि है कितनी साल की, 2 साल तक की सज़ा हो सकती है अगर आप क्या कहते हैं चाइल्ड मैरिज कराते हैं, लेकिन चाइल्ड मैरिज होती है, और उसके साथ साथ 1 लाख तक का जुर्माना। तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि चाइल्ड मैरिज जो है एक क्रिमिनल ऑफेंस है, लेकिन वो जो उसकी मैरिज है उसकी वैलिडिटी क्या है, वो voidable है, मतलब कि उसे वॉइड कराया जा सकता है, लेकिन अगर उसे कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो वो कंटिन्यू रह सकती है। अब इसके साथ हम इस चीज़ को समझेंगे कि इसके पीछे का ऐसा लॉ क्यों है, मतलब चाइल्ड मैरिज इतनी बेकार व्यवस्था है तो ऐसा क्यों रखा गया है कि चाइल्ड मैरिज को कंटिन्यू रखेंगे। तो कुछ चीज़ों को आपको जानना ज़रूरी है, जब भी लॉ को हम समझते हैं उसके पीछे के लॉजिक को भी समझना ज़रूरी है। तो आज मैं उस लॉजिक को बताऊंगा कि ये जो लॉ है इस तरीके का, चाइल्ड मैरिज एक वैलिड मैरिज कैसे रहती है, वो समझाना ज़रूरी है। अब देखिए, इंडिया में चाइल्ड मैरिज बहुत पुराने टाइम से चली आ रही है और आज भी कुछ ऐसे रूरल एरिया हैं जहाँ पे चाइल्ड मैरिज होती रहती हैं। तो अगर हम चाइल्ड मैरिज को वैलिड वॉइड मैरिज बना देते हैं, एक सोच के देखिए, अगर चाइल्ड मैरिज वॉइड मैरिज होती तो आज लगभग कितनी सारी जनसंख्या के एग्जिस्टेंस पे ही क्वेश्चन उठ जाता। मतलब अगर आप अपनी जनरेशन पे पीछे देखेंगे, जो कि आपके फादर की जनरेशन होगी या आपके दादा दादी की जनरेशन होगी, उनमें ज़्यादातर जो उनकी शादी हुई है वो 16-17 साल में हुई है। आप अपने आसपास की रिश्तेदारियों में ही देखेंगे कि जो उनकी शादी हुई है वो चाइल्ड मैरिज के टाइम पे हुई है। अगर मानो वो मैरिज वॉइड होती तो आज अगर उन्हें वॉइड करा दिया जाए तो मैरिज कितनी टूट जाएंगी, और सफ़र किसे करना पड़ेगा, बच्चों को करना पड़ता है और महिलाओं को करना पड़ेगा। तो इसलिए चाइल्ड मैरिज इतनी जड़ों में था इंडिया की, इसलिए voidable marriage बनाया गया कि अगर, क्योंकि लोगों का पर्पस ये नहीं है कि चीज़ों को परेशान करना, क्योंकि अगर वो वॉइड बता देते तो मैरिज ही टूटती है एक उम्र के बाद, आसान होता, लोग दूसरी मैरिज करने के लिए क्या आते, पहली को कह देते कि ये तो वॉइड मैरिज है इसलिए दूसरी शादी कर लेते, इसलिए इसे voidable बनाया गया। और अगर शादी कंटिन्यू ठीक ठाक चल रही है, जब मेजोरिटी आ जाती है उसके बाद भी लग रहा है कि हाँ शादी सही चल रही है, तो आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं, जैसे कि हमारे पूर्वज कर रहे हैं, हमारे दादा दादी हमारे पेरेंट्स भी हुए हैं उनमें, तो वो मैरिज को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इसलिए ये voidable marriage है। लेकिन हाँ, इस चीज़ को इतना कंटिन्यू चल रहा था, तो उस चीज़ को रोकने के लिए इसे क्रिमिनल ऑफेंस बनाया गया। लेकिन अगर अब पाया जाता है कि अगर कोई चाइल्ड मैरिज करा रहा हो और पता चल जाती है पुलिस को, तो उसके पेरेंट्स को, गार्जियंस को 2 साल तक की सज़ा हो सकती है जो चाइल्ड मैरिज करा रहे हैं, और 1 लाख तक का जुर्माना हो सकता है। तो चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए बनाया गया prohibition child marriage act. तो ये क्या है, ये पनिशमेंट इसलिए देता है कि ताकि चाइल्ड मैरिज की प्रैक्टिस को रोका जा सके। I hope आपको चाइल्ड मैरिज की वैलिडिटी का तो पता पड़ गया, आपको ये क्रिमिनल ऑफेंस है ये भी पता पड़ गया। अब एक बात करते हैं, अगर ये voidable marriage है तो इसे कभी भी वॉइड कराया जा सकता है।
एक लॉजिकल बात यह है कि जैसे मानो आपकी 17 साल में शादी हो गई, तो एक वो voidable marriage है, उसे आप कोर्ट से कब तक उसे वॉइड करा सकते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि आप 17 साल में आपकी मैरिज होगी, आपकी 8-10 साल शादी चल रही है बढ़िया, और फिर बाद में आपको एकदम से याद आता है कि अब मैरिज सही नहीं चल रही, तो मेरी तो पहली मैरिज जो है वो voidable marriage है, मैं कोर्ट से वॉइड करा लेता हूँ, अब दूसरी शादी करें, तो ऐसा नहीं है। प्रोहिबिशन Child marriage act में एक बात और की गई है सेक्शन 3 में कि आप अपनी मैरिज को वॉइड तब तक करा सकते हैं जैसे ही आप मेजोरिटी अटेंड करते हैं, तो उसके 2 साल, अगले 2 साल से पहले पहले आप अपनी मैरिज को अगर वॉइड करा लेते हैं तो मैरिज वॉइड होगी, वरना फिर वो मैरिज कंटिन्यू रहेगी। इसी समझिए, मतलब अगर लड़की 18 साल की है और जैसे उसकी शादी 16 में हो गई, लड़की 18 साल की है, तो अगर 18 से 20 साल तक के बीच में, अगर बीच में वो करा लेती है शादी, क्योंकि उसने मेजोरिटी अटेंड कर ली 18 में, और 20 साल से पहले वो मतलब 18 से 20 के बीच में अगर वो अपनी शादी को वॉइड करा लेती है तो वो मैरिज वॉइड हो जाएगी, अगर नहीं कराती तो फिर उसके पार्ट में वो कंटिन्यू रहेगी। यही चीज़ फॉलो होती है मेंस पे। अगर वो 21 से लेकर 23 के बीच में अपनी मैरिज को डिसॉल्व करा लेता है, वॉइड करा लेता है मैरिज को कोर्ट से डिग्री लेके, तो वो वॉइड हो जाएगी मैरिज, वरना वो मैरिज कंटिन्यू चलती रहेगी और एक वो valid marriage रहेगी। तो इससे ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि चाइल्ड मैरिज भी valid marriage होती है अगर उसे जब तक वॉइड ना कराया जाए। तो Child marriage क्या है? एक voidable marriage है जिसे वॉइड कराया जा सकता है, एग्री पार्टी वॉइड करा सकती है, और Child marriage void नहीं है। और दूसरा जो प्रोहिबिशन Child marriage act है वो एक क्रिमिनल ऑफेंस इम्पोज करता है। अगर कोई चाइल्ड मैरिज कराता है बच्चों की तो उसको 2 साल तक की सज़ा और 1 लाख की पेनल्टी उस पर लग सकती है, फ़ाइन लग सकता है। तो ये क्लियर हो गया। दूसरा कि 2 साल के अंदर में ही क्यों कराना। अब एक चीज़ को सोचिए, लॉजिकल चीज़ को सोचिए। मानो आजकल एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर और ये कई सारी चीज़ें भी हैं। अब किसी की शादी हो गई 18 साल में, किसी लड़के की शादी 18 साल में हो गई और उसकी शादी 10-12 साल अच्छे से चलती है, फिर उसका कहीं पे एक्स्ट्रा मैरिटल हो सकता है, सोच के देखिए, क्योंकि ये चीज़ें हो सकती हैं कभी भी, और उसके बीवी बच्चे भी हैं। अब वो बाद में सोचे जब दोस्तों दूसरी शादी करनी है तो पहले से डिवोर्स लेना होता है, लेकिन उसके माइंड में आया कि मेरी शादी तो बचपन में कर दी गई थी चाइल्ड मैरिज में, तो मैं उसे डिसॉल्व करा के दूसरी शादी कर लेता हूँ जिससे उसका अफेयर है। तो इन जैसी प्रैक्टिस को रोकने के लिए भी ये चीज़ें कंडीशन लगाई कि जैसे ही आप अपनी मेजोरिटी को अटेंड कर लेते हैं तो उसके 2 साल के बाद, मतलब कि आपने मेजोरिटी अटेंड कर ली है, अब आप अपना भला सोच सकते हैं कि आप इसके साथ रहना है या नहीं रहना है, तो उसके अगले 2 साल के बीच में आप डिसीजन ले सकते हैं कि मुझे ये शादी कंटिन्यू करनी है या मुझे ये वॉइड करानी है कोर्ट से डिग्री लेके। तो I hope आपको ये वाला कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर हो गया होगा, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है लोगों के बीच में। सबको लगता है कि चाइल्ड मैरिज एक तरीके से वॉइड मैरिज है, तो Child marriage void marriage नहीं है, child marriage legally voidable marriage है। और जब तक उसे वॉइड नहीं कराया जाता कोर्ट से डिग्री तब तक वो valid marriage रहेगी और वो चलती रहेगी।
इसलिए आपको अपना जो लॉ है, मतलब कुछ लोगों को थोड़ा कॉन्सेप्ट में डिटेल में समझना चाहिए, क्योंकि अगर मानो अगर वॉइड करा देते हैं, अगर मानो लॉ में लिख दिया जाता कि ये वॉइड मैरिज है, तो मानिए सबके एग्जिस्टेंस पे क्वेश्चन आ जाता। जब हम कहते हैं हमारे जो पेरेंट्स हैं उनकी शादी चाइल्ड मैरिज के टाइम पर हुई है, आधे से ज़्यादा हो गई मैरिज, तो क्या हम लेजिटिमेट हैं या इलेजिटिमेट हैं? तो इसलिए शादी को बचाती है कोर्ट, हमेशा शादी को बचाती है, जितना हो सकता है उतना शादी को बचाती है ताकि शादी चलती रहे। इसलिए ये एक voidable marriage है। इसकी प्रैक्टिस को रोकने के लिए इसे क्रिमिनल ऑफेंस बनाया गया है, जिसमें 2 साल तक की सज़ा और 1 लाख का फ़ाइन भी रखा गया। I hope guys आपको ये पूरी वीडियो समझ में आ गई है। लास्ट में समराइज़ कर देता हूँ कि चाइल्ड मैरिज एक voidable marriage है, वो वॉइड मैरिज नहीं है। जब तक उसे कोर्ट से वॉइड नहीं कराते तब तक वो वैलिड मैरिज रहती है और उसे कंटिन्यू चलाया जा सकता है। और चाइल्ड मैरिज एक क्रिमिनल ऑफेंस है जिसके लिए आपको 2 साल तक की सज़ा हो सकती है और 1 लाख का जुर्माना हो सकता है। आप अपनी जो मैरिज को हैं उसे किस टाइम के बीच में वॉइड करा सकते हैं? जैसे ही आप अपनी मेजोरिटी अटेन करते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उसके अगले 2 साल के अंदर आपको अपनी शादी वॉइड करा सकते हैं अगर आप कराना चाहते हैं तो, वरना वो कंटिन्यू रहती है। तो दोस्तों यही है video, and thank you guys for watching this video.